सन 1857 में राजस्थान के सभी राज्जों में अंग्रेजों का प्रभुत्व था मारवाड, मेवाड, जैपुर, जोधपुर और कोटा में कमपनी के गवर्न जर्नल के प्रतिमिधी मौचुद थी इन सब के ऊपर था एजेंट टू गवर्न जर्नल जो अजमेर में रहता था उस समय राजस्थान में अंग्रेजों की छे चावनिया थी ये चावनिया नसीराबाद, नीमच, देवली, ब्यावर, एरनपुरा और खेरवाड़ा में स्थित थी इन चावनियों में पाँच हजार भारती है सैनिक थे देश के अन्य भागों की तरह राजस्थान में भी शेहरों और चावनियों में साधू और फकीरों के वेश में क्रामती की प्रचारक आई उन्होंने सैनिकों में चर्वी वाले कार्टूसों के खिलाफ प्रचार किया और विद्रों की भावना जगाई चर्वी वाले कार्टूसों की बात सैनिकों में बिजली की तरह फैल गई अंग्रेज अपसरों ने जट पट देशी सिपाहियों से कार्टूस वापस ले लिए सिपाहियों का शक और भी पक्का हो गया तभी एक और अफ़ा जंगल की आग की तरफ फैली कि सिपाहियों को खाने के लिए जो आटा दिया जाता है उसमें हड्डियों का चूरा मिलाया जाता है इन बातों को लेकर भारतीय सिपाहियों में वित्रो की आग सुलगने लगी वो आपस में गुप्त मंत्रणाएं करने लगे नसीरबाद में मेरट की बगावत की खबर मिलते ही अंग्रेज अफसरों ने छावनियों के चारों और गोले भरवा कर तोपे रखवा दी अब तो भारती सिपाही और भी परिशान हो गए कई जगा सिपाहियों ने अपने अंग्रेज अफसरों से उनके बदलते वहवार का कारण पूछा साहब क्या ये सब तैयारियां हमें दबाने के लिए की जा रही है वह तुम लगत अच्छा आजमी है ये सब तुमारी भलाई के लिए है तो ये बात सच है आखिर 28 मई 1857 को दोपहर तीन बचे पंद्रवी इंफेंट्री के सिपाहियों ने क्रांति का विगुल फूप दिया वो अपने अपने हथियार लेकर बैरकों से बाहर निकल आए तोपों पर तैनाद भारतिय सिपाहियों ने जरा सी भी देर नहीं की उन्होंने च्छावनी पर अंग्रेजों के हमले को विफल करने के लिए तोपों के मूँ मोड़ दिये क्रांतिकारी सिपाहियों का उद्देश्य था हथियार और खजाना अपने कबजे में लेकर दिल्ली की ओर बढ़ना जोधपुर और जैपुर में उनका रास्ता रोकने वाले अंग्रेजों को मूँ की खानी पड़ी उधर नीमच के क्रांतिकारी चित्तोड हम्मीरगड और बनेडा स्थित अंग्रेजों के ठिकानों पर हमला करते हुए बिल्ली की तरफ चल दिये निमबाहिडा की जनता ने उन्हें भोजन रसद आ दिदी उधर एरनपुरा की सेनिक टुकडी जब मारवार के रास्ते दिल्ली की ओर बढ़ी तो आउवा के ठाकुर कुशाल सिंग भी उनके साथ हो लिए उन्होंने बिथुरा नामक स्थान में कर्नल हीत को हराया 18 सितंबर 1857 को राजिस्थान के एजेंट टु गवर्न जर्रल जोर्ज लोरेंस के साथ आउवा में एक बार फिट अपकर हुए जोर्ज लोरेंस फार गया और क्रामतिकारी दिल्ली की ओर बढ़ गए उदर भरतपुर में महराजा ने विद्रोही सेना का रुख देखते हुए अंग्रेज अफसर मेजर मौरिशन को सलाह दी कि वो भरतपुर छोड़कर चला जाए मजबूर मौरिशन आठ जुलाई 1857 को चला गया 11 जुलाई 1857 को अलवर में भी विद्रोह छड़ गया अलवर और आसपास के गाउं की जनता भी सिपाहियों के साथ हो गई उसने आग में घी का काम किया जैपुर में नवाब विलायत खां, मिया उस्मान खां और सादुल्ला खां की क्रांती योजना विफल हो गई और उन्हें बंदी बना लिया गया इसी समय टोक की सेना ने भी विद्रोह कर दिया, नीमच से आए क्रांती कारी सिपाहियों के साथ मिलकर नवाब से धन्वसूल किया और फिर दिल्ली की ओर चल पड़े मेवार के असंतुष्ट सामन गुप्त रूप से राजिस्थान की क्रांती कारी सेनाओं की लगातार मदद करते रहें वहां विद्रोह भड़कने की पूरी आशंका थी क्रांती कारी सिपाही जब दिल्ली पहुंचे तो अंग्रेजी सेना ने दिल्ली पर घेरा डाला हुआ था क्रांती दल ने पीछे से हमला बोल दिया अंग्रेजों को हटना पड़ा राजिस्थान में सन 1857 की क्रांती का एक महत्वपूर्ण केंद्र था कोटा पुलिटिकल एजेंट मेजर बर्टन ने महराव से कहा कि वो जैदयाल, रतनलाल और जियालाल नामक अधिकारियों को उसके हवाले करते हैं इस बात पर भारतिय सिपाहियों और अंग्रेजों में मारकाट छड़ गई थे कि उन्होंने मेजर बर्टन का सिर कात कर पूरे शहर में खुमाया। किन्तु इसके बाद अंग्रेजों ने कोटा के विद्रोह को दबाने के लिए दमन चक्र चलाया। 1857 की क्रांती की लप्तें सारे देश में बराबर फ्यलती जा रहे थे। देश का मध्य भाग भी विद्रोह की आग में चलने लगा था। ग्वालियर, ललितपुर, छतरपुर, सागर, विजयराघवकड, रीवा, दमो, जबलपुर, मंडला, रायपुर, रामगड आधी जगाहों पर क्रांती फैल गई। जबलपुर के पास पुर्वा में राजा शंकर शाह ने अपनी कोठी से ही क्रांती संचालन की योजना बनाई थी। 52 रेजिमन की सिपाहियों का आना जाना बराबर बना हुआ था। किन्तु किसी घद्दार ने ये बात अंग्रेजों तक पहुँचा दी। 14 सितंबर 1857 को कैप्टन क्लर्प ने अंग्रेज सिपाहियों के साथ राजा शंकर शाह और उनके बेटे रगुनाद शाह को गिरफतार कर लिया। चत पत मुकदमा चला और दोना बाब बेटे को अगले ही दिन तोपों से बांद कर उला दिया गया। राजा शंकर शाह और उनके बेटे रगुनाद शाह के बलिदान से सारे क्षेत्र में अंग्रेजों के प्रती ख्रणा फैल गई। भारत ये सिपाहियों ने उसी रात विद्रो की खोशना कर दी। इसी घटना से बेचैन होकर विजयरागवगड के राजा सर्यू प्रसाद ने भी विद्रो की खोशना कर दी। राजा सर्यू प्रसाद की उम्र उस समय 17 साल की थी। उसके सिपाहियों ने अंग्रेजों के घोड़े छीन लिये। बाद में रीवा से अंग्रेज सेना आई। ख्राम्तिकारी सेना से युद्ध हुआ। पराजित होने के कारण राजा सर्यू प्रसाद फकीर का वेश बनाकर वहां से निकल गए। परन्तु अंग्रेजों ने उन्हें सन 1864 में गिरफतार कर लिया। जबलपुर में उन पर मुकद्मा चला और काले पानी की सजा दी गई। किंतु राजा सर्यू प्रसाद स्वाभी मानी व्यक्ति थे। उन्होंने आत्महत्या कर ली और इस तरह एक और स्वत्रंतता सेनानी शहीत हो गया। इनी दिनों बघेल खंड के स्वत्रंततावीर ठाकुर रणमत सिंग ने अजयगड में अंग्रेजों का शासन खत्ल किया और नौगाव चावनी पहुँचे जहां क्रांतिकारी सेना उनसे मिल गई। ठाकुर रणमत सिंग उस समय के क्रांतिकारी नेता तात्या टोपे और कुमर सिंग से संपर्क बनाए हुए थे। ठाकुर रणमत सिंग का युद्ध केवल अंग्रेजों के खिलाफी नहीं था। बलकि उन सभी राजाओं के खिलाफ भी था जो अंग्रेजों का साथ दे रहे थी। बिलसाय नामक स्थान पर उन्होंने जन्रल केसरी सिंग को पराजित किया। फिर लेफटिनेंट ओसबर्न की सेना से क्योटी के किले में भयंकर भडंत हुई। अनेक भारतिये वीवशहीद हुई। औस बन मारा गया। विजई ठाकुर रणमत सिंग रीवा में आकर अपने घावों का इलाज कराने लगे। अंग्रेजों ने रीवा के महराजा रगुराज सिंग पर दबाब डाला कि वो रणमत सिंग को गिरफतार कराने में मदद करें। च्पक ढाला करें।